Hey everyone, मैं हूं Pratee और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल Trance Tarot 369 में। सो गाइज, आज एक बार फिर से हम देखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आपके जो पर्सन हैं करंटली वो क्या सोच रहे हैं, किस सिचुएशन में हैं, क्या महसूस कर रहे हैं, आपको लेकर क्या सोच रहे हैं, ओके, उनके Current Feelings क्या हैं। सो गाइज, हमेशा की तरह एक टाइमलेस और कलेक्टिव रीडिंग होने वाली है, सारे साइंस और सारे एलिमेंट्स के लिए होने वाली है गाइज। जितने मैसेजेस आपसे रेजोनेट करेंगे बस उतने ही आपने रखने हैं। ऑलराइट, जो मैसेजेस आपसे रेजोनेट नहीं करते हैं वो मैसेजेस किसी और के लिए होने वाले हैं। ओके, ऑलराइट, तो चलिए गाइज रीडिंग को करते हैं शुरू। ओके, आज थोड़ा इंसाइटफुल रीडिंग करेंगे गाइज, थोड़ा देखने की कोशिश करेंगे डिटेल में आपके पर्सन कैसा फील कर रहे हैं। So universe please divinely guide करें और बताएं मेरे व्यूअर्स के जो पार्टनर हैं वो करंटली कैसा महसूस कर रहे हैं, किस सिचुएशन में हैं, क्या करना चाहते हैं, मेरे व्यूअर्स के बारे में वो क्या सोच रहे हैं, क्या फीलिंग्स हैं। King of Cups in reverse, Cancer, Pisces, Scorpio, please divinely guide करें universe. Okay okay, Aries, Leo, Sag, Five of Wands, okay, the Hierophant, okay, Nine of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Taurus यहाँ पर किसी के लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है guys. Cancer, Pisces, Scorpio, Five of Cups, Nine of Pentacles, okay, Seven of Cups in reverse, Three of Wands, Aries, Leo, Sag, Cancer, Pisces, Scorpio. Okay guys, आप में से कई लोग यहाँ पर लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में मुझे दिखाई दे रहे हैं। आपके पार्टनर आपसे मिलने आना चाहते हैं ट्रैवल करके, ऐसा भी यहाँ पर फील मिलता है guys. Gemini, Libra, Aquarius, Four of Swords and Queen of Swords, Gemini, Libra, Aquarius, and Seven of Swords, Gemini, Libra, Aquarius. And bottom of the deck we have Six of Swords in reverse.
ऑलराइट गाइज, यहाँ पर फाइव नंबर किसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। Take it how it resonates, okay? क्योंकि यहाँ इस रीडिंग में गाइज थ्री बार हमारे पास, थ्री टाइम्स यहाँ पर हमारे पास फाइव निकल कर आया है, five five and five. So देखिए गाइज किस तरह से आपसे रेजोनेट करता है, number one. Number two is अगर आपको ट्रिपल फाइव भी दिखते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ओके? या कभी आप घड़ी में देखते हैं पाँच बजकर पचपन मिनट आपको दिखते हैं, या फिर आप कहीं कुछ देखते हैं, कहीं कुछ वीडियो आप देख रहे हैं तो ट्रिपल फाइव उसके व्यूज़ हैं, इस तरह से कभी आपको ट्रिपल फाइव नंबर का अगर दिखते हैं कंटिन्यू तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में आकर ज़रूर बताइएगा, ओके? किसी के लिए यहाँ पर फाइव नंबर बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है गाइज, ओके? ऑलराइट, सो चलिए गाइज बिना कुछ देर के यहाँ पर हम रीडिंग को करते हैं शुरू। सो, आज की हमारी रीडिंग में हमको ये जानना है कि आपके पार्टनर की करंट फीलिंग क्या है। सो गाइज आपके पार्टनर बहुत ही अनलव्ड फील कर रहे हैं, उनको ऐसा लग रहा है कि प्यार से भरे हुए हैं पर किसी को प्यार जिसको देना चाहते हैं उसके साथ नहीं है, उसको इन्होंने खो दिया है। इस तरह के यहाँ पर फीलिंग्स निकल कर आए हैं। जहाँ भी जिस भी सराउंडिंग्स में है, आसपास में इनके लोगों से बन नहीं रही है। अगर फैमिली फ्रेंड्स के साथ में है ये तो यहाँ पर इनकी ना तो फैमिली से बन रही है ना फ्रेंड्स से बन रही है। इनकी ज़िंदगी में बाहरी लोगों का इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा है। ये खुद से तो अंदर इनके दिल और दिमाग में तो बहुत ज़्यादा जद्दोजहद चल रही है गाइस किसी चीज़ को लेकर, लेकिन यहाँ पर ये इनके सराउंडिंग्स में भी किसी से इनकी बन नहीं रही है और लड़ाई झगड़ों का यहाँ पर माहौल जो है शुरू है। बहुत ज़्यादा यहाँ पर कॉन्फ्लिक्टेड एनर्जी गाइस जो है वो दिखाई दे रही है। गाइस स्ट्रांगली यहाँ पर आप में से कई लोगों के लिए निकल कर आया है कि आप दोनों का जो अलगाव है वो इसलिए हो गया क्योंकि आपके कास्ट रिलीजन ये सब अलग हैं, तो इसकी वजह से इनके घर वाले नहीं मान रहे हैं, आपके घर वाले नहीं मान रहे हैं और इसी वजह से इनको लगता है कि इन्होंने आपको खो दिया है और आप दोनों का जो है आ, अलगाव हो गया है इस वजह से, क्योंकि सोसाइटी, समाज, इन सब की चिंता ज़्यादा है आप में से किसी एक के पेरेंट्स को, और इस वजह से यहाँ पर कास्ट रिलीजन को लेकर आपकी जो शादी है या आप दोनों का जो मिलन है वो यहाँ पर संभव नहीं हो पा रहा है। इस बात को लेकर आपके पार्टनर काफ़ी ज़्यादा दुखी थे, आ, लेकिन रिसेंटली ये इस दुख से थोड़ा सा उभरे हैं, थोड़ा सा बाहर आने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन फिर भी समझ नहीं पा रहे हैं चीज़ों को कि क्या करें आगे, किस तरह से बढ़ा जाए, क्या किया जाए, कुछ ये समझ नहीं पा रहे हैं। इनको बस ट्रैवल करके कहीं जाना है, या तो ये शिफ्ट करना चाहते हैं या फिर आपके पास आकर आपसे मिलना चाहते हैं। गाइज um, आप में से कई लोगों के पार्टनर ऑलरेडी उनकी तबीयत ठीक नहीं है और थोड़ा रेस्ट मोड पर हैं। बहुत छोटे से सेट ऑफ पीपल के लिए बात मैं कह रही हूँ गाइज, ओके। कुछ लोगों के लिए गाइज यहाँ पर आपके पार्टनर की लाइफ में या तो इनकी मदर हैं या कोई थर्ड पार्टी है यहाँ पर, जो कि इन पर काफ़ी नज़र रखे हुए हैं, रखे हुए थी। तो अभी ये जो है थोड़ा सा काम डाउन हुई हैं, तो अभी ये सोच रहे हैं कि थोड़ा इसके चंगुल से बाहर निकला जाए और थोड़ा खुद को आज़ाद किया जाए। यहाँ पर गाइज़ ये मुझे आपके पार्टनर जो हैं मुझे बहुत ऐसी एनर्जी में लगते हैं कि ये जहाँ पर भी हैं, जिस भी सिचुएशन में हैं, उस सिचुएशन से ये भागना चाहते हैं। गाइज़ यहाँ पर क्लियर एक क्लियर कट एक फीलिंग मिलता है कि ये जो है इनको अफसोस है कि ये आपको रिग्रेट है, इनको बहुत ज़्यादा कि ये आपको छोड़ छोड़ छोड़ा इन्होंने, आपके साथ जो किया इन्होंने ठीक नहीं किया। अब इनको महसूस हो रहा है कि इन्होंने आपको खो दिया, आपको पाना चाहते हैं। गाइस जिन लोगों के केस में ये पेरेंट्स हैं और ये मान नहीं रहे हैं तो आपके पार्टनर पूरा जोर लगा रहे हैं यहाँ पे, यहाँ तक कि अपने पेरेंट्स से इनके लड़ाई झगड़े भी हो रहे हैं इनके घर में, और ये पूरी मतलब पूरा अपना ज़ोर लगा रहे हैं, पूरी शक्ति से ये कोशिश कर रहे हैं कि अपने पेरेंट्स को मना लें, कुछ तो ये करें जिसके कारण आपके और इनका जो है मिलन हो सके। ओके गाइस यहाँ पर देखिए आप में से कई लोगों के पार्टनर जो हैं वो मुझे यहाँ पर एक फाइनल आपको बाय बाय बोलते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। ऐसा लगता है कि इन्होंने यहाँ पर हिम्मत हार दी है और अभी आपके साथ आगे जाने के स्थिति में नहीं है और इन्होंने अपने हथियार डाल दिए हैं और अपने जो भी इनकी फैमिली है या और कोई सिचुएशन है तो यहाँ पर उस सिचुएशन के सामने इन्होंने हार मान ली है और ये आपके साथ आगे जाने के लिए अक्षम है, सक्षम नहीं है। सोच, सोचा बहुत इन्होंने, कोशिश बहुत की, लेकिन इनसे नहीं हो पा रहा है। इस बात का भी इन्हें बहुत यहाँ पर रिग्रेट होते हुए मुझे दिखाई दे रहा है। अपेरेंटली यहाँ पर गाइज आप में से कुछ लोगों के जो पार्टनर हैं ट्रैवल करके आपसे मिलना चाहते हैं और ये बिल्कुल प्लान बना भी रहे हैं इस तरह का, क्योंकि सोच नहीं पा रहे हैं, उधड़-बुध में हैं, समझ नहीं आ पा रहा है इनको क्या करना है क्या नहीं करना है। कुछ तो इनको डायरेक्शन एक सोचना पड़ेगा और इस डायरेक्शन को सेट करने के लिए इनको आपसे मिलना है, इनसे इनको आपसे बात करनी है, डिस्कस करना है। आपके साथ मिलकर एक कॉन्क्रीट डिसीजन लेना चाहते हैं कि ज़िंदगी में आगे अब इनको क्या किस तरह से बढ़ना है। ये गाइज अगर आप में से बहुत लोगों के पार्टनर आपसे कांटेक्ट में नहीं थे तो अब ये बहुत जल्दी आपसे कांटेक्ट में आने वाले हैं, लेकिन आप में से कई लोगों के पार्टनर एक छोटे से सेट ऑफ पीपल के लिए मैं यहाँ पर कह रही हूँ, वो उन्होंने अपना मन बना लिया है और आपको टाटा बाय बाय बोलने के पूरे मोड में ये यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहे हैं।
Okay, alright. So guys, चलिए एक बार देखते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि अगर आपके पार्टनर इस मोड में है तो आ, आ, इस समय अगर यूनिवर्स आपको कुछ मैसेजेस देना चाहें तो वो मैसेजेस क्या होंगे। यूनिवर्स की साइड से आपके लिए अगर हम कुछ मैसेजेस निकालते हैं तो वो क्या होंगे वो मैसेजेस। यूनिवर्स प्लीज़ कुछ मैसेजेस दे दीजिए मेरे व्यूअर्स के लिए, कुछ मैसेजेस दे दीजिए यूनिवर्स कि ऐसे सिचुएशन में जब इनके पार्टनर इतने दुखी हैं और इनसे मिलने आना चाहते हैं, और कुछ लोगों के लिए जब इनके पार्टनर ने इनको यहाँ पर छोड़ने का मन बना लिया है, इस रिश्ते से बाहर जाने का मन बना लिया है, तो फिर ऐसे में इनके लिए क्या सजेशन है। Okay, so one more message please universe, एक मैसेज और दे दीजिए please, just one more message. Okay, एक मैसेज और दे दीजिए universe please. Okay, okay, so we have received all three messages here. Okay, so first message what we have received here is what you give will come back. So यहाँ पर गाइज आपको मैसेज दिया जा रहा है यूनिवर्स की साइड से कि जो आप देंगे वो आपके पास वापस लौट कर आएगा। When in doubt give, let them have it, surrender, make peace when there is no doubt. Give, let them have it, surrender, make peace. Did I make life too easy? The universe. Universe आपको यहाँ पर कहना चाहते हैं गाइज कि जो भी आप देते हैं वो आपके पास वापस आता है। सो, कोशिश करिए कि आप जो दे रहे हैं वो एकदम पीसफुल एनर्जी हो, हैप्पीनेस हो, लव हो, क्योंकि जो आप दे रहे हैं वो आपके पास वापस आता है। तो इस वक्त अगर आप बहुत दुखी हैं, परेशान हैं अपने पार्टनर के लिए, तो आपको दुखी नहीं होना है। अगर आप दुख में रहेंगे, अगर आप अपने सराउंडिंग्स में दुख को फैलाएंगे, वो वाली वाइब्स फैलाएंगे, तो आपके पास दुख ही लौट कर आएगा। अपने आप को अकेलेपन में मत रखिए, अकेलेपन को अट्रैक्ट मत करिए। अगर आप अकेले रहेंगे तो अकेलेपन आपके पास लौट कर आएगा। ओके, सो यूनिवर्स आपसे कहना चाहते हैं खुश रहिए और प्यार करिए खुद से, पीसफुल एनर्जी में रहिए ताकि आपकी ज़िंदगी में वही वापस आए जो आप दे रहे हैं। सेकंड मैसेज आपके लिए निकल कर आया है, यू विल बी सरप्राइज्ड। यहाँ पर आपसे कहना चाहते हैं ask with love and their answers may surprise you, yet whatever their answer be happy and this may surprise them. Hi, it's love and I the universe. So universe आपसे कहना चाहते हैं कि आप सरप्राइज हो जाएंगे, आप जो है जो भी आपको आंसर मिलता है अपने पार्टनर से उसमें आप खुश रहिए, कोई इसमें आपको दुखी होने की ज़रूरत नहीं है। यूनिवर्स आपसे बहुत प्यार करते हैं and at the end of the day वो आपको कोई बहुत ही अच्छा, बहुत प्यारा सरप्राइज़ देने वाले हैं और वो सरप्राइज़ जो है आपने सोचा नहीं होगा। और आप जो हैं अपने प्यार को इतना प्यार करिए कि रिटर्न में जो आपको मिले वो आपको सरप्राइज़ मिले। Prepare to be astounded. Wow, beautiful message. Send them love, wish them peace, see them happy. Everyone always forever, and prepare to be astounded. Superb, the universe. So यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपके लिए एक पर्सनल नोट भी निकल कर आया है। ओ man, and will you ever become a big time manifester. यहाँ पर यूनिवर्स आपसे कहना चाह रहे हैं कि आप जो चाहें अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट कर सकते हैं, बस आपको अपने पर विश्वास करने की ज़रूरत है। सो प्लीज़ गाइज, आप जो भी मैनिफेस्ट कर रहे हैं पूरे विश्वास के साथ उसको मैनिफेस्ट करिए और खुश रहिए। ओके, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको यूनिवर्स ने क्लियरली कहा है, क्लियर उन्होंने आपको मैसेज दिया है कि आपको जो है अपने पार्टनर को पीस भेजना है, हैप्पीनेस भेजना है, लव भेजना है। ओके, और last card of the deck हमारे लिए निकल कर आया है, you have what it takes. Beautiful message. Always follow your heart unless it's been broken, then you must lead it back into love, the universe. So universe आपसे कहना चाहते हैं कि आपको अपने हार्ट को फॉलो करना है। Did you know that hearts are never too big to mend, too small to rebound और too tired to love again. Okay, so guys, यहाँ पर देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल मैसेज आपके लिए निकल कर आया है। प्यार करने के लिए जो भी ज़रूरी है सब कुछ आपके पास है। ज़िंदगी में आ, जितने भी डिज़ायर्ड हैप्पीनेस हैं वो सारे पाने के लिए जो भी ज़रूरी है वो सब कुछ आपके पास है। सो गाइज़, यहाँ पर अपने सारे स्किल्स का यूज़ करिए, बहुत प्यार से रहिए, बहुत हैप्पीनेस से रहिए। जो भी आप देंगे वही आपको वापस मिलने वाला है। सो गाइज़, यही थी आपकी छोटी सी प्यारी सी रीडिंग। अगर आपको रीडिंग पसंद आई है तो please do like, subscribe and share. और मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।